Hello Indian football fans, welcome to another video of ISL transfer market. And also if you are an Indian football fan who can't understand Hindi, please turn on the caption and enjoy the video. Video में transfer updates के बारे में स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी को एक रिमाइंडर दिला दूं कि अपनी Indian football team world cup qualifiers खेलने वाली है आज से एग्जैक्टली 10 दिन बाद 22 मार्च को अगेंस्ट अफगानिस्तान। आज की पहली अपडेट निकल के आ रही है 22 ईयर ओल्ड Jamshedpur FC के डिफेंडर, जो कि डिफेंसिव मिडफील्डर के तरह भी खेल सकते हैं, जितेंद्र सिंह से रिलेटेड। तो जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि Jitendra Singh already Owen Coyle के अंडर खेल चुके हैं और उनको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है ओवन कॉयल के अंडर खेलने का। और करंटली ये सीज़न में भी उन्हें उतना ज़्यादा गेम टाइम नहीं मिल रहा है Jamshedpur FC के लिए, और इसलिए रूमर्स निकल के आ रही है कि Chennaiyin FC ने इंटरेस्ट दिखाया है जितेंद्र सिंह को साइन करने के लिए और हमें next season Jitendra Singh Owen Coyle के अंडर खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो ये काफ़ी बड़ी न्यूज़ है और काफ़ी अच्छी न्यूज़ है Chennaiyin FC fans के लिए। अगली बड़ी अपडेट निकल के आ रही है Mohunbagan सुपर जायंट्स के 31 ईयर ओल्ड फॉरवर्ड पेट्राटस से रिलेटेड। तो जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि करंटली पेट्राटस काफ़ी अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं और उन्होंने ये सीज़न 13 गोल स्कोर किया है और 6 असिस्ट भी प्रोवाइड किया है Mohunbagan सुपर जायंट्स के लिए। और अभी अभी रूमर निकल के आ रही है कि Mohunbagan सुपर जायंट्स ने पेट्राटस को 2 इयर्स का कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन ऑफर किया है और मोस्ट प्रोबेबली वो कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन पेट्राटस साइन भी करेंगे और हमें नेक्स्ट 2 सीज़न के लिए भी पेट्राटस Mohunbagan सुपर जायंट्स में खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। अगली बड़ी अपडेट निकल के आ रही है Indian Super league के rising star 25 year old French attacking midfielder Mehdi Talal से रिलेटेड। तो आप सभी को पता ही होगा कि मेहदी तलाल पंजाब FC के लिए खेल रहे हैं और उनके लिए सीज़न काफ़ी अच्छा रहा है। उन्होंने करंट ISL season में 12 गोल कंट्रीब्यूशन प्रोवाइड किया है पंजाब FC के लिए और काफ़ी क्लब्स ने इंटरेस्ट दिखाया है उनको साइन करने के लिए, जैसे कि Jamshedpur FC, Northeast United FC और East Bengal FC। और मैं आप सभी को ये भी बता दूं कि पंजाब FC ने भी उनको कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन ऑफर किया है। और अब देखने वाली बात रहेगी कि मेहंदी तलाल नेक्स्ट सीज़न कौन से ISL club के लिए खेलते हैं। अगली ये बड़ी अपडेट भी निकल के आ रही है पंजाब FC fans के लिए। तो जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि 31 ईयर ओल्ड दिमित्रियोस काफ़ी अच्छा खेल रहे हैं पंजाब FC के लिए और इसलिए पंजाब FC ने उनको कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन ऑफर किया है। और मैं आप सभी को बता दूं कि एक ISL club है जिन्होंने काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाया है दिमित्रियोस को साइन करने के लिए। हालांकि उनका नाम बाहर निकल के नहीं आया है क्लब का, लेकिन देखने वाली बात रहेगी कि पंजाब FC उनका कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंड कर पाते हैं या नहीं।
अगली अपडेट निकल के आ रही है Mohunbagan सुपर जायंट्स के यंग डिफेंसिव मिडफील्डर आमते से रिलेटेड। तो जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि आमते का परफॉर्मेंस काफ़ी इम्प्रेसिव रहा है Mohunbagan सुपर जायंट्स के लिए लास्ट 2 सीज़न से, और उससे पहले वो East Bengal FC के लिए खेलते थे, वहाँ पर भी उनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है। तो करंटली सुनने में आ रहा है कि Chennaiyin FC ने इंटरेस्ट दिखाया है हामते को साइन करने के लिए और नेक्स्ट सीज़न हामते Chennaiyin FC के लिए खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। अगली अपडेट निकल के आ रही है मुंबईcytyfc के मिडफील्डर विनीत राय से रिलेटेड। तो जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि Vinit Rai currently mumbaicityfc के लिए खेल रहे हैं और उनका परफॉर्मेंस ठीक ठाक रहा है मुंबईcytyfc के लिए। और लेकिन अभी सुनने में आ रहा है कि मुंबईcytyfc उनका कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंड नहीं करना चाहती हैं और next season Vinit Rai mumbaicityfc छोड़ सकते हैं। अब देखने वाली बात रहेगी कि कौन सी क्लब विनीत राय को साइन करती है नेक्स्ट सीज़न के लिए। अगली जो अपडेट निकल के आ रही है वो काफ़ी बड़ी अपडेट है Mohunbagan super giants fans के लिए। तो मैं आप सभी को बता दूं कि करंटली सुनने में आ रहा है कि Mohunbagan सुपर जायंट्स ने इंटरेस्ट दिखाया है 29 ईयर ओल्ड टर्की के अटैकिंग मिडफील्डर बैरी सतिक को साइन करने के लिए। करंटली बैरी सतिक जर्मनी के सेकेंड टायर में खेल रहे हैं और उन्होंने वहाँ पर 24 मैचेस में 13 गोल कॉन्ट्रीब्यूशंस किया है। बैरी सतिक फॉरवर्ड में मल्टीपल पोजीशंस में भी खेल सकते हैं, वो एज अ अटैकिंग मिडफील्डर भी खेल सकते हैं, एज ए लेफ्ट विंगर भी खेल सकते हैं और उन्हें एज अ स्ट्राइकर भी खेलने का एक्सपीरियंस है। और अगर मेरे हिसाब से Mohunbagan super giants Barry Satik की साइनिंग कंप्लीट कर लेती है तो ये काफ़ी बड़ी साइनिंग होगी। और बैरी सतिक ने कुछ मैचेस बुंदेसलीगा में भी खेला है जो कि टॉप टायर लीग है जर्मनी की। और अब देखने वाली बात रहेगी कि Mohunbagan सुपर जायंट्स इनकी साइनिंग कंप्लीट कर पाते हैं या नहीं। अगली बड़ी अपडेट निकल के आ रही है fcgoa के विंगर नोआ सदोई से रिलेटेड। तो आप सभी को तो पता ही होगा कि नोआ सदोई की क्वालिटी कितनी अच्छी है और वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म भी कर रहे हैं fcgoa के लिए ये सीज़न। और मैं आप सभी को बता दूं कि तीन बड़े क्लब्स इंटरेस्ट दिखा रहे हैं नोआ सदोई को साइन करने के लिए, जिनमें से एक क्लब है Odisha fc, दूसरी क्लब है Mohunbagan सुपर जायंट्स और तीसरी क्लब है केरला ब्लास्टर्स। तो मैं आप सभी को बता दूं कि Odisha fc और केरला ब्लास्टर्स ने ऑफ़र तो किया है नोआ सदोई का, लेकिन नोआ सदोई ने अभी तक किसी का ऑफ़र एक्सेप्ट नहीं किया है। और तीसरी क्लब यानी कि Mohunbagan सुपर जायंट्स ने नोआ सदोई को ऑफ़र किया था, लेकिन लास्ट मोमेंट पर उन्होंने अपना ऑफ़र वापस ले लिया नोआ सदोई के करंट फॉर्म को देखते हुए। और अब देखने वाली बात रहेगी कि Noah Sadaoui next season Odisha FC के लिए खेलते हैं या फिर केरला ब्लास्टर्स के लिए खेलते हैं।
अगली बड़ी अपडेट निकल के आ रही है फॉर्मर Mohunbagan सुपर जायंट्स और FC Goa के स्पेनिश मैनेजर हुआन फेरेंडो से रिलेटेड। तो जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि हाल फिलहाल में ही Mohunbagan सुपर जायंट्स ने हुआन फेरेंडो को सैक कर दिया था और उन्होंने अभी करंटली अंटोनियो लोपेस हबास को एज अ मैनेजर अपॉइंट किया है। और मैं आप सभी को बता दूं कि एक इंडियन सुपर लीग क्लब यानी कि Jamshedpur FC ने इंटरेस्ट दिखाया है हुआन फेरेंडो को नेक्स्ट सीज़न साइन करने के लिए। और अब देखने वाली बात रहेगी कि हुआन फेरेंडो वापस इंडिया आना चाहते हैं या नहीं। और फिलहाल Jamshedpur FC के लिए खालिद जमील जो कि उनके करंट मैनेजर हैं वो भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। अब देखने वाली बात रहेगी कि Jamshedpur FC की मैनेजमेंट खालिद जमील को नेक्स्ट सीज़न हेड कोच रखती है या फिर जुअन फेरेंडो को साइन करके खालिद जमील को असिस्टेंट हेड कोच बना देती है। सो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि आप सभी को हमारे हर वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तब तक के लिए जय हिंद, जय फुटबॉल।